Namaskar dosto Vivek T.Hindi में आपका स्वागत है। मेरा नाम है vivek kumar और मेरे पास है यहाँ पर सैमसंग के दो सेट और दोनों ही आते हैं गो एडिशन के साथ। एक है Samsung Galaxy M01 Core, दूसरा है गैलेक्सी J2 core 2020। मैं यहाँ पर करने वाला हूँ दोनों ही फ़ोन का फुल कंपैरिजन और हम देखेंगे M01 Core में क्या इंप्रूवमेंट आपको मिल रही है J2 core से। तो सबसे पहले फिजिकल डिजाइन की बात करें, देखिए राइट में दोनों ही फ़ोन में पावर की आपको देखने के लिए मिल रहा है, जबकि M01 Core में वॉल्यूम की भी आपको यहीं पर देखने के लिए मिलेगा। टॉप पर यहाँ पर दोनों ही फ़ोन फ्लैट हैं, कुछ भी यहाँ पर टॉप पर नहीं मिलता है। बात करें लेफ्ट साइड की तो यहाँ पर J2 core में आपको मिल रहे हैं वॉल्यूम रॉकर, जबकि M01 में सिम ट्रे आपको दिया गया है। एक और बता दूं, J2 core यहाँ पर आता है ओपन बॉक्स के साथ, ओपन बैक के साथ में, यानी कि यूनिबॉडी वो नहीं है। बॉटम साइड में दोनों ही फ़ोन का चार्जिंग जैक आपको मिल रहा है, माइक यहाँ पर दोनों ही फ़ोन का है और ईयरफोन जैक भी यहाँ पर दोनों ही फ़ोन का बॉटम में ही है। M01 का स्पीकर भी बॉटम साइड में ही आपको मिल जाएगा, जबकि J2 core का जो स्पीकर आपको मिलता है वो मिलता है यहाँ पर बैक साइड में कैमरे के जस्ट बराबर में। साथ ही बात करें यहाँ पर डिज़ाइन की तो ये देखिए आप J2 core में ये है यहाँ पर स्पीकर और single camera setup. Single camera setup M01 Core में भी है, सैमसंग की ब्रांडिंग दोनों ही फ़ोन में आपको मिल जाएगी। और डिज़ाइन में जो चेंज है वो है यहाँ पर फिनिशिंग का। M01 Core latest design के साथ आता है और बिल्कुल मैट फिनिश में आपको ये मिलता है, जबकि J2 core यहाँ पर sorry M01 Core आपको मिलता है यहाँ पर मैट फिनिश के साथ। और काफ़ी इंटरेस्टिंग यहाँ पर लाइनिंग डिज़ाइन यहाँ पर दी गई है आपको, जो देखने में बिल्कुल अलग नई सी लगती है, जबकि J2 core glossy finish में आपको मिलता है। प्लेन ग्लॉसी फिनिश है ये, और यहाँ पर M01 Core मतलब बिल्कुल डिफरेंस डिज़ाइन और थिकनेस भी थोड़ी सी कम है यहाँ पर M01 Core की as compare to J2 Core। M01 Core की जो थिकनेस है वो है यहाँ पर 8.6 mm, जबकि J2 core की थिकनेस जो थी वो लगभग 9 mm के समथिंग आपको मिलती थी। तो थिकनेस में यहाँ पर इम्प्रूवमेंट है सबसे पहला, और यूनिबॉडी डिज़ाइन आपको मिल रही है जो कि J2 core में नहीं थी, ये दूसरा इम्प्रूवमेंट है। और अब दोनों ही फ़ोन को बूट करते हैं और देखते हैं इंटरनल क्या हार्डवेयर डिफरेंस आपको दोनों ही फ़ोन में यहाँ पर देखने के लिए मिल रहा है। तो दोनों ही फ़ोन बूट हो रहे हैं, फिर देखते हैं इंटरनल हार्डवेयर का डिफरेंस। तो दोनों ही फ़ोन यहाँ पर बूट हो चुके हैं और सबसे पहला डिस्प्ले में इम्प्रूवमेंट है साइज़ का। जो साइज़ है M01 Core का 5.3 inch H D plus I P S sorry T F T display display आपको यहाँ पर मिलती है, जिसका पी पी आई है 311 यानी कि 311 है। जबकि J2 core 2020 में आपको 5 इंच की डिस्प्ले मिलती थी, जिसका रेजोल्यूशन था क्यू एच डी, यानी कि एच डी भी नहीं था, उससे भी कम था यहाँ पर। और पी पी आई जो था यहाँ पर वो भी काफ़ी कम आपको मिलता था। और डिस्प्ले टाइप में बात करें तो आप देख सकते हैं यहाँ पर M01 Core में जो डिस्प्ले है वो जस्ट लाइक सैमसंग ने जो लॉन्च किया था J6 उसके जैसी यहाँ पर डिस्प्ले है। जबकि J2 core में जो डिस्प्ले वही पुराने टाइप की आज से 2-3 साल पहले जो आते थे सैमसंग के J2, J2 17, J7, उस टाइप की डिस्प्ले यहाँ पर J2 core में है।
और M zero one को कोर में उससे कहीं अच्छी डिस्प्ले आपको मिल रही है। साथ ही ये है दोनों ही फ़ोन का यूआई और आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको देखने से पता लग जाएगा दोनों ही फ़ोन गो एडिशन पर वर्क करते हैं। काफ़ी सारे एप्लीकेशन है दोनों ही फ़ोन में गो एडिशन के और लेकिन यहाँ पर यूट्यूब आप देख सकते हैं M zero one core में मेन यूट्यूब है, गो वर्जन का नहीं है। साथ ही मैप गो वर्जन का है यहाँ पर, फेसबुक लाइट आपको मिल रहा है और यहाँ पर गूगल गो भी आपको मिल रहा है। और एक और चीज़ इम्प्रूव है यहाँ पर M zero one core में दो गैलरी हैं आपको, एक तो ये मेन गैलरी है सैमसंग की और एक गो एडिशन की भी गैलरी आपको मिलती है। शायद फाइल गो का ऑप्शन भी यहाँ पर है और गूगल असिस्टेंट दोनों ही फ़ोन में आपको दिया गया है। ये दोनों ही फ़ोन का आपका नोटिफिकेशन पैनल यहाँ पर आप देख सकते हैं ये M zero one core की यूआई थोड़ी सी इम्प्रूव है और आपको वन यूआई जैसा यहाँ पर देखने के लिए मिलेगा, जिसके यूज करने वाली स्क्रीन वो बॉटम साइड में आ गई है। साथ ही डार्क मोड यहाँ पर आपको नहीं मिलेगा J2 core में और बाकी सब कुछ लगभग सेम आपको मिल रहा है। हार्डवेयर की अगर बात करें तो ये दोनों फ़ोन के अबाउट फ़ोन सेक्शन में हम चलते हैं और देखते हैं क्या डिफरेंस है। तो गो एडिशन के हिसाब से यूआई यहाँ पर इम्प्रूव की हुई है। साथ ही ओएस की बात करें देखिए ओरियो पर वर्क करता था J2 core 2020, जबकि M zero one core latest OS यानी कि एंड्रॉइड टेन पर वर्क करता है। तो सैमसंग ने इसको डेवलप किया है गो एडिशन पर रन करने के लिए एंड्रॉइड टेन को भी। इससे पहले एंड्रॉयड नाइन को गो एडिशन में डेवलप नहीं किया गया था सैमसंग की तरफ से किसी भी फ़ोन में। तो डायरेक्ट एट से डायरेक्ट टेन पर जे गो एडिशन को आपको डेवलप किया गया है। साथ ही बात करें प्रोसेसर की तो M zero one core में आपको मिलता है मीडिया टेक का six seven three nine quad core processor, twenty eight nanometer पर ये करता है वर्क। इसकी चारों कोर है one point five gigahertz Cortex A fifty three की। वहीं J2 core दो हज़ार बीस रन करता था Exynos seven five seven zero पर। ये इसमें भी क्वाड कोर प्रोसेसर था और इसकी चार कोर थी one point four gigahertz Cortex A fifty three की और फोर्टीन नैनोमीटर पर करता था ये वर्क। साथ ही यहाँ पर बैटरी में भी इम्प्रूवमेंट मिलेगा आपको। J2 core में दो हज़ार छः सौ एम एच की बैटरी आपको मिलती थी, जबकि M zero one core में आपको तीन हज़ार एम एच की बैटरी देखने के लिए मिलेगी। तो ये भी इम्प्रूवमेंट है यहाँ पर, ज़्यादा बैटरी यानी कि ज़्यादा बैकअप। और साथ ही बात करें अदर फीचर्स की तो वो भी चेक कर लेते हैं यहाँ पर और क्या इम्प्रूवमेंट आपको देखने के लिए मिलता है। तो ये दोनों ही फ़ोन का स्मार्ट मैनेजर है और यहाँ पर इम्प्रूवमेंट बता दूँ आपको, M zero one core दो वेरिएंट में उपलब्ध हो जाएगा, one G B sixteen G B और two G B thirty two G B. जबकि J2 core दो हज़ार बीस सिंगल वेरिएंट में आता था वन जी बी रैम के साथ सिक्सटीन जी बी स्टोरेज। तो ये भी एक इम्प्रूवमेंट है यहाँ पर। साथ ही डिजिटल वेलबींग आप देख सकते हैं M zero one core में है, जो कि J2 core दो हज़ार बीस में नहीं है। और साथ ही बात करें लॉक स्क्रीन और सिक्योरिटी की तो दोनों ही फ़ोन में फेस लॉक नहीं मिलेंगे, केवल यहाँ पर दोनों ही फ़ोन में आपको मिलेगा स्वाइप पैटर्न, पिन और पासवर्ड के ऑप्शन। तो यहाँ पर कोई इम्प्रूवमेंट नहीं है और बाकी अदर फीचर्स की बात करें तो वो भी यहाँ पर चेक कर लेते हैं। आप देख सकते हैं दोनों फ़ोन की सेटिंग यहाँ पर लगभग सेम सेम फीचर्स हैं, केवल यहाँ पर आपको यूआई का थोड़ा सा डिफरेंस देखने के लिए मिल जाएगा। बाकी बात करें कैमरे की तो दोनों ही फ़ोन में सिंगल कैमरा सेटअप आपको दिया गया है। और मेन कैमरा की बात करें तो एम जीरो वन में जो मेन कैमरा है एट मेगापिक्सल का एफ टू पॉइंट टू के साथ में, J2 core दो हज़ार बीस में भी मेन कैमरा एट मेगापिक्सल का था एफ टू पॉइंट टू के साथ में, यानी कि यहाँ पर कोई इम्प्रूवमेंट आपके लिए नहीं है। फीचर्स की बात करें तो फीचर्स भी दोनों ही फ़ोन में लगभग सेम है और सेम के फीचर्स कुछ है ही नहीं, बेसिक कैमरा फीचर्स ही हैं, केवल फिल्टर्स, ब्यूटी मोड यही और फ्लैश, बाकी और कुछ यहाँ पर नहीं है। और वीडियो रिकॉर्डिंग की अगर बात की जाए तो वो यहाँ पर हम चेक कर लेते हैं। फुल एच डी तक का सब वीडियो रिकॉर्डिंग सपोर्ट दोनों ही फ़ोन में है। J2 core दो हज़ार बीस में वी जी ए रिकॉर्ड आप कर सकते थे, वो यहाँ पर एम जीरो वन कोर में नहीं है, तो यहाँ पर भी कोई इम्प्रूवमेंट नहीं है। और साथ ही बात करें फ्रंट कैमरे की तो J2 core दो हज़ार बीस में जो फ्रंट कैमरा था फाइव मेगापिक्सल का एफ टू पॉइंट टू के साथ में। और फीचर्स की बात करें तो फीचर्स लगभग यहाँ भी वही सेम है, मैं आपको एक बार चेक करा देता हूँ फीचर्स दोनों ही फ़ोन के। तो ये है सेल्फी कैमरा और यहाँ पर भी वही फीचर्स हैं, ब्यूटी मोड, फिल्टर्स आपको देखने के लिए मिल जाएंगे। टाइमर का ऑप्शन है, फ्लैश का ऑप्शन है, सॉरी फ्लैश का ऑप्शन, यस फ्लैश का ऑप्शन भी है और फिल्टर्स और ब्यूटी मोड आपको यहाँ पर मिल रहे हैं। साथ ही वीडियो रिकॉर्डिंग के लिए यहाँ पर साइड में आपको बटन दिया हुआ है। साथ ही बात करें वीडियो रिकॉर्डिंग की तो यहाँ भी आप फुल एच डी तक का वीडियो रिकॉर्ड कर पाएंगे, रियर की तरह से ही, कोई डिफरेंस यहाँ पर भी नहीं है। साथ ही बात करें एम जीरो वन कोर के फ्रंट कैमरे की तो यहाँ पर जो फ्रंट कैमरा है वो भी फाइव मेगापिक्सल है और फीचर्स यहाँ भी वही हैं। ये वीडियो रिकॉर्डिंग मोड है और यहाँ पर बात करें वीडियो रिकॉर्डिंग की तो यहाँ पर भी आप video recording H full H D plus sorry full H D का वीडियो रिकॉर्डिंग सपोर्ट मिलता है। फ़ोटो में यहाँ पर भी वही सेम ब्यूटी मोड और फिल्टर्स और फ्लैश, टाइमर, यही सब कुछ आपको मिलेगा। तो कैमरा फीचर्स में या कैमरे में यहाँ पर कोई भी इम्प्रूवमेंट नहीं है। टोटल जो इम्प्रूवमेंट थी वो थी यहाँ पर आपकी डिस्प्ले की, डिज़ाइन की, बैटरी की, ये कुछ यहाँ पर इम्प्रूवमेंट थे। बॉडी का थोड़ा सा इम्प्रूवमेंट था और बाकी जो एक लेटेस्ट इम्प्रूवमेंट है वो मिला है वेरिएंट में टू जी बी रैम के साथ thirty two G B storage. एक और सबसे अच्छी बात है वो है प्राइस की। तो देखिए J2 core दो हज़ार बीस जो आता था सिंगल वेरिएंट में था वन जी बी रैम के साथ सिक्सटीन जी बी स्टोरेज, जिसका प्राइस था छः हज़ार तीन सौ रुपये। लेकिन M zero one core one G B RAM का के साथ सिक्सटीन जी बी स्टोरेज वाला जो वेरिएंट है उसका प्राइस है मात्र पाँच हज़ार चार सौ निन्यानवे, यानी कि पाँच हज़ार पाँच सौ रुपये का डिफरेंस, पाँच हज़ार पाँच सौ रुपये में आपको सेम वेरिएंट यहाँ पर मिल रहा है और काफ़ी इम्प्रूवमेंट डिज़ाइन फीचर्स के साथ में। साथ ही इसमें टू जी बी रैम के साथ thirty two G B storage वाला भी वेरिएंट है जिसका प्राइस है छः हज़ार चार सौ निन्यानवे, यानी कि साढ़े छः हज़ार रुपये में आप सैमसंग का फ़ोन परचेज कर सकते हैं thirty two G B storage के साथ में। इस कॉस्ट का फ़ोन इससे पहले सैमसंग ने मेरे सामने शायद ही कभी नहीं दिया और शायद दिया ही नहीं होगा। साढ़े छः हज़ार रुपये में आपको two G B RAM with thirty two G B storage यहाँ पर दिया गया है। हालांकि ये एंट्री लेवल स्मार्टफोन है और ज़्यादा फीचर्स यहाँ पर नहीं है, ये केवल उन्हीं लोगों के लिए यूज़फुल हैं जो फर्स्ट टाइम यूज़र यहाँ पर आते हैं स्मार्टफोन के लिए। तो ओवरऑल काफ़ी अच्छा फ़ोन है M zero one core और मैं प्रेफर करूँगा M G one zero one core को यहाँ पर। तो ये थी हमारी दोनों ही फ़ोन के फुल कंपैरिजन की वीडियो। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना ना भूलें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। Have a nice day.